सारा अली खान जिन इब्राहिम अली खान को पुकारते नजल आ रही है वो इब्राहिम स्क्रीनिंग को छोड़ कर क्यों चले गए इब्राहिम ने किस बात पर लूस कर दिया अपना कूल वेल वेल ये है सारा अली खान और विकी कौशल स्टारर रिसंटली रिलीस्ट फिल्म जरा हटके जरा बचके की एक खास स्क्रीनिंग के सबसे बड़े हाइलाइट्स जहां एक थियर्टर में अपनी फैमली को फिल्म दिखाने लेकर गई थी सारा अली खान वेल स्टोरी में आगे हम आपको बताएंगे इब्राहिम क्यों हुए नाराज और सारा ने अपने यंग ब्रदर को पियार से कैसे मनाया रिसंटली सारा अली खान अपनी फैमली को लेकर गई थियर्टर में अपनी फिल्म दिखाने पर फैन्स को देखने मिल गया एक इमोशनल फैमली ड्रामा जी हाँ जाहिर है जरा हटके जरा बचके की लीड अक्रिस अगर खुद किसी थियर्टर में बहुत जाए तो ओडियन्स को अपनी फैवरिट स्टार को थियर्टर में देखकर कैसा लगेगा और लगता है ऐसा ही कुछ हुआ जब सारा लेकर गई इबराहिम को अपनी फिल्म दिखाने और फिर जब सारा फैन्स अप अपराज्य के बीच घिर गई तो इबराहिम को वहां रहना शायद ठीक नहीं लगा और उर्णों ने फिल्म देखने के बाद बाहर जाना ही ठीक समझा तो बस इबराहिम का भीड को चीर कर निकलने का वीडियो भी वाइरल हो गया जिसमें इबराहिम कहते नजर आ रहे हैं मुझे जगय दो हिरोईन वहां पर खड़ी है इबराहिम को साथ ना पाकर सारा हो गई परेशान और वो अपने यंग ब्रदर को खोचती नजर आई और फिर देखिए इबराहिम के नजर आने पर उनहें कितना सुकून मिला इस पर जिस बात ने फैंस का दिल जीत लिया वो बात थी सारा की आखिर में अपने भाई के लिए कही हुई ये बात वैल इबराहिम के लिए ये बात सारा ने इतने प्यार से कही कि सोशल मीडिया पर उन्होंने फैंस का भी दिल जीत लिया है एक यूजर ने लिखा शी इस वेरी केरिंग तो वहीं एक दूसरे यूजर ने कॉमेंट किया क्यूट सिस लव बता दे कि सारा अली खान और विकी कौशल स्टारर जरा हटके जरा बचके जून सेकंड को रिलीज हुई है और लगभग 20 करोर के एकस्पेक्टर बीकन कलेक्शन के साथ बॉक्स ओफिस पर काफी अच्छा बिजनेस कर रही है है